हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग। आप सभी का स्वागत है फिर से हमारे चैनल knowledge bhai ji पर। मैं हूं आपका दोस्त Amit Kumar, लेकर आया हूं आपके लिए एक और न्यू इन्फॉर्मेटिव वीडियो। आज हम इस वीडियो में इंडियन Evidence Act 1872 के अंदर section 155 के बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे, जो बात करता है impeaching the credit of witness के बारे में। यानी कि विटनेस जब अपनी गवाही देता है तो उसकी गवाही को हम किस तरीके से रद्द कर सकते हैं, कोर्ट को यह विश्वास दिला सकते हैं कि ये जो गवाही दे रहा है यह सच्ची नहीं है। तो जो भी स्टूडेंट देख रहा है वीडियो को, नोटबुक ले लीजिए, पेन ले लीजिए, जो जो इम्पोर्टेंट सेक्शंस है, जो जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है, उन सभी को आप रिटर्न डाउन करते चलिए। तो आज का हमारा सेक्शन है 155, जो डील करता है जब विटनेस गवाही देता है उसको किस तरीके से इम्पीच्ड किया जाए, रद्द किया जाए, उस पर विटनेस के द्वारा दी गई गवाही को ट्रस्ट ना किया जाए कोर्ट के द्वारा। इसका मतलब होता है कि जो विटनेस गवाही दे रहा है उसके रियल फेस और रियल करेक्टर को एक्सपोज करना कोर्ट के समक्ष, ताकि कोर्ट उस विटनेस पर ट्रस्ट ना करे जो वहां पर गवाही दे रहा है, टेस्टिमनी दे रहा है। आज का जो हमारा टॉपिक है इससे रिलेटेड कुछ अदर सेक्शंस हैं जो कि कनेक्टेड हैं, जैसे कि सेक्शन 138, 140, 145, 154 और 155। ये सारी आपको, इन सभी के बारे में आपको रीड करना होगा, इससे कनेक्ट करके आपको पढ़ना होगा, तभी आप आज का जो ये टॉपिक है इसके बारे में समझ पाएंगे डिटेल में, क्योंकि ये सारी सेक्शन विटनेस से रिलेटेड है, एक दूसरे से कनेक्टेड है। सेक्शन 38 बात करता है जब एग्जामिनेशन का ऑर्डर किया जाता है या री एग्जामिनेशन की डायरेक्शन दी जाती है विटनेस के बारे में। सेक्शन 140 बात करता है विटनेस के करेक्टर्स के बारे में कि विटनेस का करेक्टर कैसा होना चाहिए। अब हम बात करें सेक्शन 145 के बारे में, यानी कि जब कोई विटनेस अपनी स्टेटमेंट देता है, अपनी टेस्टिमनी देता है और वो रिटर्न में प्रीवियसली स्टेटमेंट जो होती है उसका किस तरीके से क्रॉस एग्जामिनेशन किया जाएगा, कब उसका क्रॉस एग्जामिनेशन होगा। सेक्शन 154 बात करता है जब अपने ही विटनेस पर क्वेश्चन किया जाता है। बहुत सी ऐसी सिचुएशन होती है जहां पर जिस पार्टी के द्वारा किसी विटनेस को बुलाया जाता है वो उसी के अगेंस्ट में टेस्टिमनी दे देता है, तो वहां पर वो पार्टी जो है कोर्ट की परमिशन के साथ वहाँ पर उस पर क्वेश्चन कर सकती है, उसका क्रॉस एग्जामिनेशन किया जा सकता है। और section 155 दो जो हमें आज का टॉपिक है impeaching क्रेडिट ऑफ विटनेस, यानी कि विटनेस जब कोई गवाही देता है उस गवाही को किस तरीके से रद्द किया जाए, उस पर ट्रस्ट ना किया जाए, कोर्ट को यह सेटिस्फेक्शन करनी होती है। जो विटनेस है उसके रियल करेक्टर को कोर्ट के समक्ष जो है शो करना होता है। अब यहाँ पर कुछ फॉलोइंग वे दिए गए हैं जहाँ पर जो विटनेस है उसको इम्पीच किया जा सकता है एडवर्स पार्टी के द्वारा और कोर्ट की परमिशन के साथ जिस विटनेस को बुलाया जाता है गवाही के लिए। अब कौन-कौन से वे हैं, यहाँ पर तीन वे बताए गए हैं। आप इस तरीके से किसी भी विटनेस के क्रेडिट को इम्पीच्ड कर सकते हैं। सबसे पहला है, इसे मैं एक एग्जांपल के द्वारा आपको समझाता हूँ। सपोज that एक ए पर्सन है जो कि हमारा पहला विटनेस है और एक बी पर्सन है जो कि हमारा दूसरा विटनेस है। विटनेस अब ए जो है गवाही देता है एडवर्स पार्टी के द्वारा, एडवर्स पार्टी के द्वारा ए, ए की गवाही दी जाती है, लेकिन पार्टी को यह लगता है ये जो गवाही दे रहा है ए पर्सन ये सही नहीं है, इसलिए वो सेकंड विटनेस को बुलाएगी इसके करेक्टर को बताने के लिए कि इसका कैसा करेक्टर है, जो ये स्टेटमेंट दे रहा है इस पर विश्वास ना किया जाए, ताकि यह अनवर्थी ऑफ क्रेडिट को वो शो करे जो सेकंड विटनेस है। अगर कोर्ट के सामने ऐसा शो हो जाता है तो वहां पर जो विटनेस गवाही दे रहा है उसकी गवाही को इम्पीच्ड किया जा सकता है। अब हम बात करते हैं दूसरे तरीके की। दूसरा तरीका ये है कि जब जो विटनेस गवाही दे रहा है उसने कोई ब्राइब ली हो, ब्राइब को एक्सेप्ट किया हो या कोई अदर करप्टिव इंड्यूसमेंट किया हो, यानी किसी अदर वे से उसे उ-, अ, अ, उत्ते-, अ, उसे पैसे दे के, सपोज that पैसे दिए हैं या किसी अदर थिंग के, वो करप्टेड है, यानी कि मतलब ये है कि वो विटनेस करप्टेड है, किसी भी अदर वे से उसे पैसे दिए गए हैं, तो वहाँ पर अगर कोर्ट के समक्ष ऐसा एविडेंस दिया जाता है जिससे यह शो हो जाए कि उसने ब्राइब ली है, घूस ली है, तो वहाँ पर तब भी जो विटनेस है उसको इम्पीच्ड किया जा सकता है। अब हम थर्ड वे की बात करें तो थर्ड वे है जब कोई विटनेस अपनी प्रीवियस स्टेटमेंट देता है, जो फॉर्मर है यानी कि प्रीवियस जो स्टेटमेंट है उसकी वो इनकंसिस्टेंट है जो अब की स्टेटमेंट है, यानी कि एक उसने पहले स्टेटमेंट दी थी, एक अब, अब, अब दी है, उन दोनों में कॉन्ट्राडिक्शन है, यानी वो दोनों सेम नहीं है, तब भी जो विटनेस की क्रेडिट है उसे इम्पीच किया जा सकता है। अब हम बात करें एक्सप्लेनेशन की, तो एक्सप्लेनेशन में भी कुछ इंपॉर्टेंट बातों के बारे में बताया गया है जो कि विटनेस के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है, आपके जानने के लिए भी बहुत इम्पोर्टेंट है। यानी कि इसे हम एक एग्जाम्पल के द्वारा समझे तो एक ए पर्सन है, एक बी पर्सन है, ये दोनों विटनेस है, ये पहला विटनेस, ये दूसरा विटनेस। अब यहाँ पर जब ए के द्वारा गवाही दी गई वो सच्ची नहीं थी, अब बी पर्सन को बुलाया गया कि इसके करेक्टर को आप शो करो कि ये, अ, जो गवाही दे रहा है ये सच्ची नहीं है। तो यहाँ पर जब बी जो सेकंड विटनेस है वो जब अपना एग्जामिनेशन इन चीफ करेगा तो उस पर उसके, उसको यह रीज़न नहीं पूछा जाएगा कि आप किस कारण से इस ए जो विटनेस है इस पर आरोप लगा रहे हैं। तो, अ, जो एक्सप्लेनेशन है इसमें ये बात की गई है, लेकिन यहाँ पर पॉइंट दिया गया है but he may ask his reason in cross examination, लेकिन वो अगर इस बी विटनेस का क्रॉस एग्जामिनेशन किया जाता है तब वो यहाँ पर वो आंसर देगा कि किस कारण से आपने ए को कहा कि यह ट्रस्टफुल नहीं है, इसकी जो गवाही है वो सच्ची नहीं है। लेकिन अगर जो सेकंड विटनेस है, जो सेकंड विटनेस है अगर वो कोई फॉल्स स्टेटमेंट देता है तो उस पर फॉल्स एविडेंस देने का चार्ज लगाया जा सकता है। इस, इस बात को भी आप जरूर ध्यान रखें, अगर वो फॉल्स स्टेटमेंट देता है तब उस पर चार्ज लगाया जा सकता है फॉल्स एविडेंस का। अब हम समझते हैं इल्यूस्ट्रेशंस को। ए ने मुकदमा किया बी के ऊपर कि कुछ गुड थी जो कि डिलीवर्ड करनी थी ए ने बी को, उसके प्राइस के लिए उसने शू कर दिया। यहाँ पर सी एक पर्सन है, सी पर्सन ने ये कहा कि बी को गुड डिलीवर्ड हो गई है जो कि एक थर्ड पर्सन है। लेकिन जब एविडेंस ऑफर किए गए वो एविडेंस यह शो कर रहे थे कि जो डिलीवरी है वो तो हुई नहीं बी को, तो यहाँ पर ये एविडेंस एडमिसेबल होगा। अब हम बात करें एक और इलस्ट्रेशन की, तो यहाँ पर ए को दोषी ठहराया गया बी के मर्डर का। सी ने कहा कि जो बी है उसकी डेथ किस कारण से हुई है, उसकी डेथ हुई है वाउंड से यानी घाव से, यानी कि जब वो मर रहा था उसने डाइंग डिक्लेरेशन दी थी सी पर्सन को। लेकिन जब एविडेंस ऑफर किए जाते हैं वो ये शो करते हैं कि जो सी पर्सन कह रहा था वाउंड के बारे में वो ए के द्वारा नहीं, आ, मतलब जो सी पर्सन कह रहा था कि <coughs> सॉरी, सी पर्सन यहाँ पर ये कह रहा था कि उसने डाइंग डिक्लेरेशन दी थी कि वो घावों के घाव यानी वाउंड के कारण मरा था, लेकिन जब एविडेंस शो हुए तो वहां पर कुछ ऐसी चीज नहीं थी, ना ही उसका प्रेजेंस दिखाया गया किसी वाउंड का ए के द्वारा, तो ये एविडेंस भी एडमिसेबल होगा। तो आज का जो हमारा टॉपिक है यहीं पर कंप्लीट हो जाता है। कमेंट करके ज़रूर बताइए आज की ये वीडियो आप सभी को समझ में आई, थोड़ी भी इंफॉर्मेटिव हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इसमें मेन वही तीन पॉइंट हैं सेक्शन के अंदर, या तो सेकंड विटनेस को बुलाकर वहाँ पर पहले विटनेस को यह प्रूफ कर दिया जाए कि जो ये बोल रहा है वो सही नहीं है, अनवर्थी है, या तो फिर आ, किसी दूस आ, किसी और विटनेस के द्वारा या पार्टी के द्वारा, एडवर्स पार्टी के द्वारा यह शो कर दिया जाए कि ये जो विटनेस गवाही दे रहा है इसने पैसे लेकर गवाही दी है। या तीसरा यहाँ पर बात की गई थी फॉर्मर जो उसने पहले स्टेटमेंट दी थी और जो अब स्टेटमेंट दे रहा है, दोनों जो गवाही दे रहा है उसमें क्लैश कर रहा है, उसमें यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा फर्क है, तो इसलिए उसकी जो विटनेस के क्रेडिट को इम्पीच किया जा सकता है। तो फिर मिलते हैं एक न्यू लेक्चर में, तब तक के लिए जुड़े रहिए Amit Kumar knowledge bhai ji के साथ।